नमस्कार दोस्तों, Shree Knitting में आपका स्वागत है। दोस्तों देखिए, आज ये डबल कलर का पैटर्न मैं आपको बनाकर दिखाऊंगी। ये देखिए, बहुत ही सुंदर पैटर्न है और इस वाले पैटर्न को आप किसी भी प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। इसको बनाने के लिए हमें इसमें फंदे डालने हैं फोर के मल्टीप्लाई और थ्री फंदे एक्स्ट्रा। ये आप किसी भी टू कलर का कॉम्बिनेशन करके बना सकते हैं। ये एट रो का पैटर्न है। हर टू रो के बाद इसमें कलर चेंज होगा। ये मैं आपको स्टार्टिंग से ही बनाकर दिखाती हूँ। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले, जिससे आपको मेरी हर नई वीडियो की अपडेट मिलती रहे। ये देखिए, मैंने इसमें फंदे डाल लिए हैं ट्वेंटी थ्री, फोर के मल्टीप्लाई ट्वेंटी और थ्री फंदे एक्स्ट्रा। और ये फर्स्ट रो है हमारी राइट साइड। फर्स्ट रो हम राइट साइड से बेस कलर से ही अपने पूरी सीधी बुनेंगे। सभी फंदों को हम सीधा बुन लेंगे। ये देखिए, फर्स्ट रो हमारी कंप्लीट होगी पूरी सीधी बुनकर। अब सेकंड रो रॉन्ग साइड, यह है second row wrong side. Second row को भी हम पूरी सीधी बुनेंगे। रॉन्ग साइड से भी ये सीधी बुनी जाएगी। ये देखिए, सेकंड रो हमारी कंप्लीट होगी। अब थर्ड रो राइट साइड, अब हम इसमें सेकंड कलर ऐड करेंगे। ये देखिए, मैंने इसमें second colour red colour add कर लिया है। अब थर्ड रो राइट साइड, यहाँ हम फर्स्ट फंदा सेकंड कलर से बनाएंगे। एक फंदा बुन लिया, अब एक फंदा स्लिप करेंगे। अब तीन फंदे बुनेंगे, एक दो तीन। देखिए, तीन फंदे बुन लिए, फिर एक फंदा स्लिप कर लिया। अब हमें आगे ऐसे ही करते जाना है, तीन फंदे बुनना है और एक फंदा स्लिप करना है। एक दो तीन, फिर एक फंदा स्लिप कर लिया। इसी तरीके से ये थर्ड रो पूरी बना लेंगे हम।
अब ये लास्ट का एक फंदा भी सीधा ही बना लेंगे। ये देखिए थर्ड रो हमारी कंप्लीट होगी। अब फोर्थ रो रॉन्ग साइड, इसमें जो फंदे हमने राइट साइड से बुने हैं वो ही बुनने हैं और जो स्लिप किए हैं वो स्लिप करेंगे। ये रेड वाले फंदे सीधे, ये सीधे ही बुनने हैं, जो उधर से हमने सीधे बुने वो इस साइड से भी सीधे ही बुनने हैं। फिर धागा अपनी साइड करेंगे और ये व्हाइट वाला स्लिप कर लेंगे। फिर धागा पीछे करके ये तीन फंदे सीधे बुनेंगे। फिर धागा पीछे करके अपनी साइड करके एक फंदा स्लिप करेंगे। फिर धागा पीछे करके तीन सीधे बुनेंगे। फिर अपनी साइड करके धागा एक फंदा स्लिप करेंगे। इसी तरीके से इस फोर्थ रो को भी हम कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए फोर्थ रो हमारी कंप्लीट होगी। अब फिफ्थ रो राइट साइड, फिर इसमें कलर चेंज करेंगे, जो हमारा बेस कलर है वो लगाएँगे। यहाँ हमें देखिए पहले तीन फंदे सीधे बुनने हैं वाइट कलर से, एक दो तीन। ये देखिए तीन फंदे बुन लिए। अब एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीन बुनेंगे, एक दो तीन, और एक फंदा स्लिप करेंगे। ये हमें ध्यान रखना कि जो हम फंदा स्लिप करेंगे वो इन तीन में से बीच वाला होगा। जो ये सेकंड कलर के तीन एक साथ के फंदे हैं इनमें से बीच वाला फंदा स्लिप करेंगे। फिर तीन फंदे बनाएँगे, एक दो तीन, फिर एक फंदा स्लिप करेंगे। इसी तरीके से हम फिफ्थ रो को कंप्लीट कर लेंगे बनाकर। ये लास्ट में भी तीनों फंदे हमारे सीधे बुने जाएँगे। ये देखिए फिफ्थ रो हमारी कंप्लीट होगी। अब सिक्स रो रॉन्ग साइड, इसमें जो फंदे हमने राइट साइड से बुने हैं वो ही सीधे बुनने हैं और जो स्लिप किए हैं उनको स्लिप करेंगे। ये व्हाइट वाले फंदे सीधे बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड करके रेड वाला स्लिप कर लेंगे। फिर धागा पीछे करके व्हाइट वाले सीधे बुनेंगे, फिर धागा पीछे अपनी साइड करके रेड वाला स्लिप कर लेंगे। इसी तरीके से सिक्स रो कंप्लीट कर लेंगे।
ये देखिए सिक्स रो हमारी कंप्लीट होगी। अब सेवन्थ रो फिर हम कलर चेंज करेंगे। ये रेड कलर लगाएँगे सेवन्थ रो में। सेवन्थ रो हमारी जैसे हमने थर्ड रो बनाई थी, ऐसे ही बनानी है। फ़र्स्ट फंदा हम रेड कलर का बनाएँगे। अब एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन। फिर एक फंदा स्लिप करेंगे। यहाँ हमें यह ध्यान रखना कि जो हमारे तीन फंदे ये व्हाइट कलर के, इनमें से बीच वाला फंदा हमें स्लिप करना है और ये रेड के दोनों साइड के बुनने हैं। यहाँ हमें तीन फंदे बुनने हैं। एक, दो और तीन, और ये एक फंदा स्लिप करना है। फिर तीन बुनेंगे। एक, दो, तीन और फिर ये व्हाइट वाला स्लिप कर लेंगे। इसी तरीके से इस रो को भी हम कंप्लीट कर लेंगे। लास्ट वाला फंदा भी बुन लेंगे। ये सेवन्थ रो हमारी कंप्लीट होगी। अब एट्थ रो रॉन्ग साइड, इसमें जो फंदे हमने राइट साइड से बुने हैं वही बुनेंगे और जो स्लिप किए हैं वो स्लिप करेंगे। ये रेड वाले फंदे सीधे बुनेंगे, धागा अपनी साइड करके व्हाइट वाला स्लिप कर लेंगे। फिर धागा पीछे करके रेड वाले फंदे सीधे बुन लेंगे, धागा अपनी साइड करके व्हाइट वाला स्लिप करेंगे। ये रो भी ऐसे ही बना लेंगे पूरी। ये देखिए एट्थ रो हमारी कंप्लीट होगी और ये हमारा पैटर्न बनके आ गया। ये देखिए इन एट रो को ही हमें बार बार रिपीट करते जाना है और ये हमारा प्रोजेक्ट इस तरह से बन के आ जाएगा। ये ऐसे बन के आएगा पैटर्न हमारा। देखिए बहुत ही सुंदर बन के आता है। बस आप इन एट रो को ही बार बार रिपीट करते जाएँ और पूरा आपका प्रोजेक्ट बन के तैयार हो जाएगा। फ्रेंड्स, मेरी ये वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ लाइक व कमेंट करें और मेरी नई नई वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.